कैसे हैं आप सभी आई होप सो आप बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे आप सभी का फिर से स्वागते एक और वीडियो में आज हम लोग देखने वाले हैं टॉप 10 सूपर भाई क्रैसिस इन इंडिया पार्ट टू बिसिकली से पहले मैंने पार्ट वन बना रखा है अगर आ पर यह सारी वीडियो आपको मिल जाएंगी सूपर भाई मतला आप लोगों में से भी कितने सारे ऐसे लोग होंगे जिनका ड्रीम होगा कि कभी ना कभी मैं हाया बुसा लूँ या फिर बीम डबलू सावजन अरा लूँ बहुत सारे लोगों का सपना रहता है इंडिया के अ कोई ना कोई ड्राइवर या कोई ना कोई इंसान कहीं ना कहीं कर देता है जिसकी वजह से एक्सिडंट होने के चांसे पहले हुआता जहां पर एक हयाबुसा और के बीच में एक्सिडेट हो जाता है बंदा ऑपनी पूरा समस्था है और जींग अपनी गारी होता है जूक्न होता है जी सांते अपनी बहनी कर पाता है जो था झतल ने इसके अंदर हेट हो जाता है यहां पर अगर मर्सेडीस को देखो गई तो पूरी देमेज हो गई है और इंजिन सब एहमदाबाद highway पर यह accident होता है आप में से अगर bikers होंगे तो definitely आप लोग कभी ना कभी तो Sunday right पर गई होगे वैसे ही यह लोग भी अपने group के साथ enjoy कर रहे होते हैं बिल्कुल ही morning का time में रहता है और थोड़ा सा foggy weather रहता है जिसके विजिबिलिटी काफी हद तक low रहती है ए यहां पर आप लोग देखोंगे तो फ्रंट से जो है वो काफी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है है सब मतलब गायब हो गया है आगे से काफीज़ डैमेज आ गया है खैर जो राइडर रहता है उसने साथ प्रोटेक्टिव गिर्स मैंने रहते हैं helmet jacket gloves तो इसकी से उसको ज बेटे की accident हो जाता है वो बिल्कुल college student रहता है और उसके mother father उनको bike gift करते हैं लगवक 13-14 लाख रुपे की एक bike जो की बिल्कुल ही brand new रहती है मुश्किल से 4-5 दिन ही पुरानी वो bike रहती है इवन वह भी register भी नहीं होई होती है और यह बंदा रहता है यह इस bike की top speed लगान रहता है और बाद में उसकी भी death हो जाती है यहाँ पर आप लोग bike की हालत देख सकते हो ब्रैंड new bike रहती है इसकी क्या ही हालत हो गई है तो बाई अगर आप लोग भी जो जोश में आपके mother father bike दिलाते है और आप top speed मारने की कोशिश करते हो बाई ऐसा बिल्कुल भी मत करो पहले bike को समझो उसकी power को समझो उसके बाद ही कुछ ऐसा decision लो ठीक है next number 4 R1 का accident है जो कि केरला में होता है एक R1 और पेड़ के बीच में accident होता है और उसके बाद नतीजा आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जो गलती रहती है मुझको लगता है rider की गलती के वज़े से accident होता तो यह चीज़ काफी बार होती है यह बंदा भी काफी ज़दा over speeding कर रहा होता है वो भी रात के टाइम में बाइक जो है वो अनकंटोल होती है चीदा जागर के हिट करती है एक पेड़ को और यहाँ पर मतलब बाइक को देख सकते हो दो पार्ट में डिवाइड हो चुकि है जो इस बाइक का राइडर रहता है उसकी देथ हो जाती है क्योंकि इतनी ज़दा स्पीड में आप किसी चीज से कोलाइड करोगी तो देथ तो हो नहीं है वो तो अगर आपकी किस्मत ही अच्छी होगी तो ही शायद आप लोग बस सकते हैं बाकि आप लोग हालत देख सकते है एक डुकाटी पैने के लिए जिसको हाइड स्पीड में काफी चलाया जा रहा होता है और आपको बोला कि नाइट में विजिबिलिटी कम रहती है उसकी वाजैसे ही एक्सिडेंट हुआ यहां पर यह बंदा रात के टाइम में काफी जदा ओवर स्पीडिंग कर रहोता है और जाकरके एक ट्रैक्टर को हिट कर देता है ऐसे ही यह बंदा ट्रैक्टर को हिट करता है उसके कुछ टाइम बाद जो है डुगाटी के अंदर आग लग जाती है बलब पूरी तरीके से जल करके राख हो जाती है आप लोगों के सामने है इस एक्सिडेंट के अंदर जो इसकी दैथ हो जाती है आप लोगों इन्हें भी हाइवे पर यह चीज़ काफी बार एक्स्पिरियंस करी होगी ट्रक हो यह ट्रैक्टर हो उनका जो पीछे का पूरा कंपार्टमेंट होता है वो पूरा लोहे से बना होता है और काफी बार उसके अंदर लाइट नहीं लगा फ्रण से डिस्ट्रॉई हो गई है और सब्कुछ महां से गयब हो गया है यह तो ही बाई है तो इसकी अंदर कुछ भी न भी बचा फ्रंट से वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉई हो गई है एडिडाइट्स मेरार सब कुछ में से गायब हो गया है मीटर वीटर सबकुछ गायब हो गया है तो यह एक्षेन काफीच्प बहानक था और इवन उसने ना तो helmet पहना होता है ना ही कोई safety gears पहने होते है और ये accident जो है वो काफी ज़दा speed में हो जाता है एक XEV-5OO driver जो की सामने से आ रहा होता है Prime Detona कर rider रहता है वो bike को control नहीं कर पाता और वो जा करके XEV-5OO के अंदर hit कर जाता है यहाँ पर जो accident होता है वो काफी ज़दा भयानक होता है जो bike कर रहता है उसका पैर रहता है लगबग तीन हिस्सों में तूड़ जाता है तो यह काफी ज़दा भयानक accident रहता है यहाँ पर अगर आप bike को देखोगे तो bike पूरी तरीके से destroy हो गई है इसका front तो पूरा का पूरा खतम हो गया है front की जो fairing है, handling है, headlights है each and everything जो है वो destroy हो जाती है यहाँ पर जो XCV-5W का driver रहता है वो वहाँ से भाग जाता है पता नहीं क्यों उसकी गलती रहती है या जो भी और उसके बाद यहाँ पर अगर आप XCV-5W को देखोगे तो यहाँ पर जोसका fender vendor है वो भी थोड़ा बहुत डेमेज हो गया है तो भाई अगर आप लोग भी super bike चलाते हो तो please भाई आप लोग अपने safety gears को पहन के चलाओ इवन एक helmet तो पहन के चलाओ कि आपके सर में injuries ना है next number 8 Kawasaki ZX6R का यह accident होता है अब भाई देखो हर बंदा responsible rider तो होता नहीं है कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बेफजूल में super bike ले ले लेते हैं और उससे मतलब सिर्फ और से show off करने के कोशिश करते हैं यहां पे भी exactly यह होता है एक riding group जो की public road पे भाई stunts कर रहा होता है wheelie मारना, stopie मारना और यह सारी चीज़े कर रहा होता है और एक time आगर के bike जो है वो uncontroll हो जाती है और जाकर के एक wall से टकरा जाती है यहां पर आप लोग bike को देख सकते हो मतलब अच्छा खासा damage जो है इस bike के अंदर आ गया है biker जो रहता भाई वो injured हो जाता है I hope so भाई अब उसको यह समझ में आ गया होगा कि भाई public road पे stunts ना ही करूं तो जादा बढ़ी रहेगा next number 9 मुंबई का यह accident है जो की कसारा घाट के पास में होता है 2018 में बिसीकलि एक Z900 rider जो की ride कर रहा होता है और यहां पर जो गलती रहती है वो tempo driver की रहती है और tempo driver तो भाई किसी भी state के लिलो ना मतलब इतनी ज़्यादा बेवकूफ तरीके से चला है और एक tempo driver जो की wrong side से आ जाता है और bike जो है वो सीधा जा करके उसके अंदर hit कर जाती है इस accident के अंदर जो भाई कर रहता है उसकी तो on the spot death हो जाती है मतलब किसी और की गलती के वज़े से बताओ किसी और को जान देनी पड़ी यहाँ पर अगर आप लोग image देखोगे तो bike के हालत देख सकते हो next or last number 10 यह accident होता है यमना एक्सपरेस वे 27 जून 2021 में एक हाया बूसा और एक BMW S1000XR का यह accident हो जाता है ठीकली भाई अगर आप लोग दिल्ली से हैं तो आप मेरी बात को relate कर सकते हैं मतलब दिल्ली के अंदर बहुत सारे ऐसे ग्रूप्स हैं जो कि सूपर बाइक को ले करके Sunday ride पर जाना इंजॉय करना वो लोग कहीं न कहीं जाते हैं यहाँ पर भी यही चीज़ होती है यह बंदे जो दोनों रहते हैं वह काफी बार यह चीज़ देखी है बाइक करके जाता है जो हाएबूसा वाणा रहता है वह काफी ज़्दा पैनिक हो जाता है वह एकदम से ब्रेक करता है तो यार थोड़ा सा अपने अंडर पाउर में चलाओ पहले बाइक को समझना सीख लो कैसे ब्रेकिंग करनी है कैसे अगर अचानक से कोई आ जाए सामने तो गाड़ी को कैसे कंट्रोल करना है इन सारी चीजों को अगर आप लोग समझ जाओगे तो उसके बाद भले एक बार को राइट करोगे तो आप लोग कहीने कहीं जो इसकिल्स है न भाई वो कहीने कहीं आपको सेफ कर लेंगी तो मिलते हैं किसी और नेक्स वीडियो में अगर आप लोग इसका थर्ड पार्ट ये तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं मैं कोशिश करूँगा कि मैं आप लोग लिए थर्ड पार्ट बना दूँँ